Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. Bihar राज्य में जो एक लाख सत्तर हजार पदों पर शिक्षक भर्ती होनी है तो उसी के syllabus को हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। डिटेल से जानेंगे प्राथमिक विद्यालय का, माध्यमिक विद्यालय का और उच्च माध्यमिक विद्यालय में क्या syllabus रहने वाला है, कैसे आप लोग इसे तैयार करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर चयन प्रक्रिया जो है वो आपकी लिखित परीक्षा होगी, वस्तुनिष्ठ जो है वो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। paper आपके दो होंगे, दो paper होंगे, ठीक है, ध्यान रखना है। paper वन जो सभी के लिए समान होगा, जो कि भाषा से रिलेटेड होगा। तो यहाँ पर प्रश्नों की जो संख्या रहेगी भाषा से संबंधित, वह सौ प्रश्न आपके आएंगे, जिसमें 25 प्रश्न जो हैं आपके किसके रहेंगे, अंग्रेजी के, और 75 प्रश्न जो हैं वो आपके हिंदी भाषा के रहेंगे। हिंदी के अलावा यदि आपकी जो भाषा उर्दू है, बांग्ला है, तो आप उसको भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर भाषा का जो paper है वो मैंने आपको बता दिया, सभी के लिए समान होगा, चाहे वो प्राथमिक विद्यालय का अध्यापक बनने के लिए फॉर्म भरे या फिर माध्यमिक विद्यालय के लिए या उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए, सभी के लिए समान होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि जो भाषा का paper होगा इसमें किसी भी तरीके की नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अभी मैं आप लोगों को बिल्कुल अच्छे तरीके से ब्लैंक paper पर जो है वो मैंने लिखा हुआ है, वहाँ अच्छे तरीके से समझा दूंगी। सबसे पहले यहाँ आप जो नोटिफिकेशन में जिस तरीके से लिखा हुआ है पहले आप इसको देखें। परीक्षा जो है वह आपकी दो घंटे की रहेगी। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि 25 मार्क्स का जो है वो आपकी अंग्रेजी पूछी जाएगी, जो सभी के लिए समान रहेगी। 75 जो क्वेश्चन है आपके 75 मार्क्स के, वो आपके हिंदी भाषा, यदि आप हिंदी का चयन करते हैं, उर्दू भाषा यदि आप उर्दू का चयन करते हैं, या बांग्ला भाषा, इन तीनों में से एक भाषा का चुनाव आपको करना होगा, ठीक है। तो सबको समझ में आया होगा। और यहाँ पर जो है ये दोनों ही जो भाग हैं हिंदी और इंग्लिश के, यदि आप भरते हैं दोनों, तो इसमें कम से कम जो है वो तीस प्रतिशत जो है वो मार्क्स आपको लाना अनिवार्य होगा। यदि आप नहीं ला पाते हैं तो दौड़ से आप वैसे ही बाहर हो जाएंगे, दूसरे paper का आपका कोई भी जो है नंबर काउंट नहीं होंगे, ठीक है। तो तीस परसेंट मार्क्स जो है वो आपको भाषा के paper में लाने ही होंगे और इसमें किसी भी तरीके की कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और मुझे लगता है कि आप लोग इतना पढ़ चुके हो तो यहाँ तीस परसेंट क्या फिफ्टी परसेंट तो आप वैसे ही लेकर आ जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे सबसे पहले प्राथमिक विद्यालय में जो आपका सेकंड paper होगा प्राथमिक विद्यालय में, तो यहाँ पर सामान्य अध्ययन आपका पूछा जाने वाला है। एक सौ बीस मार्क्स का जो है वो आपका ये paper होगा, दो घंटे का इसमें समय मिलेगा, एक सौ बीस प्रश्न एक सौ बीस मार्क्स के। क्या क्या पूछा जाने वाला है, तो इसमें वही पूछा जाने वाला है जिस तरीके से अभी तक आप लोग स्टेट टू टेट का एग्ज़ाम देते आए हो, यानी कि यहाँ पर आपका जो है वो मैथ, रीजनिंग, सामान्य जागरूकता, जीएस का पार्ट यानी सामान्य विज्ञान और एसएसटी का कुछ भाग, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, पर्यावरण, ठीक है, ईवीएस भी पूछा जाने वाला है। तो बिल्कुल जो है वो आपको समझ में आ रहा होगा कि आप लोगों ने जो है reet का एग्ज़ाम दिया है या फिर आपने यदि अदर स्टेट के बच्चे हैं तो उन्होंने अपने स्टेट का जो है paper दिया है तो वहाँ पर भी इसी तरीके से 120 मार्क्स का जो है पूछा जाता है सामान्य अध्ययन। ठीक है? और आपको किन बुकों से तैयार करना है तो एनसीईआरटी बुक जो है वो पूरे भारत में चल रही है, उसी से आप लोग जो है तैयार करेंगे। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि सामान्य अध्ययन पत्र के प्रश्न प्राथमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम एस यानी कि राज्य सरकार के द्वारा जो लागू की गई बुक्स हैं, जो कि आपको पता है पूरे भारत में एनसीईआरटी ही लागू है, ठीक है, उसी से संबंधित होंगे प्रश्न। इसका स्तर जो है उम्मीदवार के लिए निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा, यानी कि वन टू फाइव का अध्यापक बनने के लिए आप लोगों को जो प्राथमिक विद्यालय की किताबें हैं एक से पाँचवीं तक की, तो वह तो आनी ही चाहिए। इसके अलावा जो है वो थोड़ा सा बढ़कर, यानी आपको यहाँ वन से लेकर एट्थ क्लास तक की मैथ, साइंस, ठीक है, और एसएसटी, ईवीएस, ये आपको यहाँ पढ़ना है। तो आपको समझ में आया यहाँ वन टू फाइव का अध्यापक बनने के लिए यहाँ ctet जो है वो अदर स्टेट के सभी बच्चों से मांगा गया है, बिहार में रहने वाले बच्चों के लिए बिहार टेट मांगा गया है। दो paper होंगे, सबसे पहला भाषा का paper होगा जिसमें हिंदी के 75 प्रश्न पूछे जाएँगे, इंग्लिश के 25 प्रश्न पूछे जाएँगे। 30 परसेंट जो है वो आपको लाना जरूरी है। भाषा वाले paper में आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सामान्य अध्ययन का जो आपका paper होगा, सेकंड paper जो कि 120 मार्क्स का होगा, जिसमें आपके सभी चीज़ें आ जाती हैं वन से लेकर एट्थ क्लास तक की, तो इसे आप जो है वो बिल्कुल तैयार करेंगे, पहले भी आप तैयार करते आ रहे हैं, और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। और मिनिमम जो है वो कितने मार्क्स आपको लाने जरूरी है ये भी मैं आपको बताऊंगी paper सेकंड में। दूसरी बात करें हम माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक के लिए जो कि नाइन्थ और टेंथ वर्ग है, यहाँ पर भी जो पहला जो paper होगा वो आपका मैंने बता दिया भाषा से संबंधित होगा। दूसरा paper आपके विषय से संबंधित होगा, वही 120 मार्क्स का, दो घंटे और 120 ही प्रश्न होंगे। क्या क्या पूछा जाने वाला है इसमें, तो देखिए इसमें भी दो भागों में बांटा गया है। इन 120 मार्क्स को 80 मार्क्स का जो है वो आपका क्या पूछा जाएगा इसमें, ये सब्जेक्ट पूछा जाएगा, यानी कि आप अगर एसएसटी के हैं, सामाजिक विज्ञान के हैं तो सामाजिक विज्ञान के विषय से संबंधित पूछा जाएगा, साइंस के स्टूडेंट हैं तो साइंस का, मैथ के हैं तो मैथ का, इंग्लिश के तो इंग्लिश का, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, ठीक है, जो भी आपका सब्जेक्ट है जिसके आप अध्यापक बनोगे उससे संबंधित जो है वो 80 जो है क्वेश्चन 80 मार्क्स के आपसे पूछे जाएंगे। 40 मार्क्स में जो है वो आपका क्या पूछा जाएगा, तो इस 40 मार्क्स में आपका सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, यानी मैथ, रीजनिंग, जीएस का जो पार्ट है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये आपका पूछा जाने वाला है।
उसके बाद हम बात करेंगे उच्च माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक बनने के लिए जो है आपका क्या syllabus रहेगा paper सेकंड का, क्योंकि paper वन जो है वह भाषा का ही है। तो यहाँ आपका विषय पूछा जाएगा, ठीक है, जिसमें 80 मार्क्स का तो आपका विषय पूछा जाएगा। यानी कि आप लोग जिस सब्जेक्ट के मास्टर बनेंगे उस सब्जेक्ट से संबंधित जो है प्रश्न 80 मार्क्स के आपसे पूछे जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप इलेवन ट्वेल्थ की जो बुक हैं उनको आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। भाग दो जो 40 मार्क्स का है तो बिल्कुल वही है, 40 मार्क्स का मैथ, रीजनिंग, जीएस, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है, यही पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए भाग एक और भाग दो है paper टू में। तो यहाँ पर आप लोग एक विषय का जो है वो चयन करेंगे जो आपका खुद का सब्जेक्ट है। यहाँ पर जितने भी सब्जेक्ट दिए गए हैं जिससे आप फॉर्म भरेंगे ये सभी सब्जेक्ट हैं। बुक्स जो है वो क्या रहेगी, तो बुक्स जो है आपकी देखिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति और एनसीईआरटी, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी आप पढ़ लें। तो आप एनसीईआरटी फॉलो करें क्योंकि हर राज्य में एनसीईआरटी ही चल रही है, कंफ्यूज में बिल्कुल भी नहीं रहना। जिस तरीके से आपने rajasthan के जो बच्चे हैं जिन्होंने reet की तैयारी की तो उन्होंने भी एनसीईआरटी बुक को ही पढ़ा। ये ये एनसीईआरटी बुक जो है जो कि rajasthan में शर्ट के नाम से जानी जा रही है, ठीक है, S C E R T, ठीक है। तो ये मैंने आपको जो है वो बहुत अच्छे तरीके से जो है समझा दिया। चलिए एक बार मैं और अच्छे से आप लोगों को बता देती हूँ। जो सेकंड paper होगा उसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी। इसके अलावा जो है सेकंड paper में, जैसे फर्स्ट paper में 30 परसेंट अंक लाना जो है वो ज़रूरी है, सेकंड paper में जो है वो जनरल के अगर बच्चों की बात करें तो 40 परसेंट, पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को 36.5 परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को 34 परसेंट, एस सी एस टी महिला और दिव्यांग जो उम्मीदवार हैं इनको 32 परसेंट जो है वो न्यूनतम मार्क्स लाने अनिवार्य होंगे, नहीं तो उनको प्रतियोगिता परीक्षा से बाहर कर दिया जाएगा। ठीक है, ये चीज़ जो है वो क्लियर हो गई। ये जो मिनिमम मार्क्स हैं वो आपको लाने ही पड़ेंगे सेकंड paper में, और फर्स्ट paper में थर्टी परसेंट मार्क्स लाने ही पड़ेंगे। महिलाओं के लिए जो है यहाँ पर बहुत अच्छी बात है कि इनको जो है वो एस सी, एस टी और दिव्यांग उम्मीदवार इनके साथ ही जो काउंट किया जा रहा है। तो यहाँ पर जो है वो पेज पर बहुत ध्यान से देखें, जिनको समझ में नहीं आया है, आपके दो paper होंगे, paper वन और paper टू। Paper वन जो कि सभी बच्चों के लिए समान होगा, चाहे वो वन टू फाइव का टीचर बने, चाहे वह नाइन टेंथ का बने या इलेवन ट्वेल्थ का बने, सभी को पढ़ना है। जिसमें आपके 75 मार्क्स के जो हैं क्वेश्चन पूछे जाएँगे हिंदी के और 25 मार्क्स के पूछे जाएँगे अंग्रेजी के, और इसमें जो है वो आपको 30 प्रतिशत जो है वो मार्क्स लाना कंपलसरी है।
इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ। उसके बाद हम paper टू की अगर बात करें तो सबसे पहले प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक बनने के लिए आपको 120 मार्क्स के लिए फाइट करनी है। 120 प्रश्न आएँगे 120 मार्क्स के। क्या क्या पूछा जाएगा? यहाँ पर आपकी मैथ पूछी जाएगी, रीजनिंग पूछी जाएगी, जीके का पार्ट पूछा जाएगा, जनरल साइंस पूछी जाएगी आपकी, ठीक है। इसके अलावा जो है जनरल स्टडी पूछी जाएगी आपकी, एसएसटी पूछी जाएगी। एसएसटी जो है वो सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ क्लास इतनी ही रहेगी, इससे आगे नहीं जाएगी। ईवीएस वन टू फाइव यानी कि थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ क्लास में चलती है आपके। और इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक दिया गया है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जो कि सभी के लिए समान है, ठीक है। तो ये आपका जो है syllabus रहेगा प्राथमिक विद्यालय के लिए। पढ़ना क्या है आपको, मैंने आपको बता दिया। अभी तक जो है वो एनसीईआरटी बुक्स को ही फॉलो करते आए हैं, बिल्कुल अलग कोई भी बुक नहीं पढ़ें। ऐसा ना सोचें कि बिहार में एग्ज़ाम होगा तो हम बिहार की बुक्स जो है लें, क्योंकि बिहार के जो स्टूडेंट हैं वह उनको पढ़ ही रहे हैं और एनसीईआरटी पूरे भारत में जो है वो लागू हो चुकी है, हर स्टेट में लागू हो चुकी है। उसी को हर स्टेट में जो है एससीईआरटी जो है वो कहते हैं, ठीक है। तो एनसीईआरटी बुक जो है आप जो भी आपके पास रखी हुई है उसी को आप पढ़ें। तो इसीलिए मैं हमेशा ये भी कहती हूँ कि जो भी स्कूल में बुक चल रही हैं उन्हीं को फॉलो करना चाहिए। यहाँ पर आप जो है सिक्स से लेकर एट्थ क्लास तक की जो बुक्स हैं इनको आप पढ़ेंगे, इसके आगे नहीं जाएंगे। इसके आगे जाने की जो है वो आप लोगों को बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस चीज़ को जो है वो आपको ध्यान में रखना है। क्या क्या पढ़ना है तो मैंने आपको बता दिया। एक से जो है आठवीं क्लास तक का मैथ कर लो आप, ठीक है। रीजनिंग जो है वो कर लें, उसके बाद जो है जीके कर लें, और थोड़ा बहुत जो है करंट अफेयर अगर आएगा तो बिहार राज्य का आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच क्वेश्चन उसके आ सकते हैं। एसएसटी जो है वो आप पढ़ते ही आ रहे हैं। ईवीएस जो है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ इन तीन क्लासेस में चलती है, तो इसको आप पढ़ेंगे। जो एसएसटी कर ही लेता है तो ईवीएस उसका जो है वो अपने आप हो ही जाता है, ठीक, क्योंकि उसमें साइंस का थोड़ा बहुत पार्ट आता है तो उसे तो आप कर ही रहे हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है, तो ये जो है अच्छे तरीके से आप लोग इसे देख लें कितने कितने मार्क्स का जो है वो आ सकता है यहाँ पर। तो देखिए मैथ रीजनिंग की अगर बात करें, अगर हम मैथ रीजनिंग की बात करते हैं तो लगभग आपके 40 से 50 क्वेश्चन जो हैं वो इसी के आएंगे, यानी कि मैथ रीजनिंग जो है इस पर बहुत ज़्यादा जो है वो आपको ध्यान देना है, ठीक है। और अगर आप बात करें जीके और जीएस का जो पार्ट है तो इसके मैक्सिमम जो है कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं मिनिमम 20 और मैक्सिमम 30, इतने क्वेश्चन जो है वो आपके जीके जीएस के पार्ट में से पूछे जाएंगे। उसके बाद जो है वो एसएसटी में ही आ जाता है ईवीएस, रा-, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो यहाँ पर जो है वो लगभग जो है वो 40-45 क्वेश्चन जो है वो आपके एसएसटी के पार्ट में से आ जाएंगे।
तो ये जो है वो आपका syllabus रहेगा। उसके बाद जो है वो माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक बनने के लिए जब आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ 120 मार्क्स 120 प्रश्न पूछे जाएँगे, 80 मार्क्स का आपका सब्जेक्ट पूछा जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से syllabus है जैसा कि आपका अभी थर्ड ग्रेड में था, ठीक है, rajasthan के बच्चे। और भी अदर स्टेट के जो भी बच्चे फॉर्म भरेंगे तो वो सभी जानते हैं उनके स्टेट में जो भी टेट का एग्ज़ाम हो रहा था उसी तरीके से यहाँ पर भी दिया गया है। थोड़ा सा आपको जो है करंट अफेयर जो है वो बिहार का पढ़ना होगा, ठीक है। लगभग जो है वो हम अगर कहें तो चार से पाँच क्वेश्चन जो हैं वही आपके जो हैं पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चार से पाँच क्वेश्चन करंट अफेयर में जो है बिहार स्टेट से संबंधित पूछे जा सकते हैं। अब देखिए माध्यमिक विद्यालय जो है यहाँ पर आपका 80 मार्क्स का जो है वो सब्जेक्ट है और 40 मार्क्स का जो है सामान्य अध्ययन है। सामान्य अध्ययन जो है इसमें क्या पूछा जाएगा, तो यहाँ पर भी आप लोगों से भी जो है वो सामान्य अध्ययन में मैथ, रीजनिंग, जीएस, जीके, ठीक है, जीएस यानी general study, GK general knowledge और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन तो कॉमन है सभी में। उच्च माध्यमिक विद्यालय जो है यहाँ पर भी 120 मार्क्स का जो है वो आपका क्वेश्चन paper है, 80 मार्क्स आपका खुद का सब्जेक्ट है, आपका जो है सब्जेक्ट अंग्रेजी है, हिंदी है, इंग्लिश है, एसएस है आपका, ठीक है, एसएस में आ जाते हैं जो geography, history, ठीक है, जो भी आपका सब्जेक्ट है। 40 मार्क्स आपका सामान्य अध्ययन रहेगा। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोगों से भी जो है वो मैथ, रीजनिंग, जीएस, जीके पूछा जाएगा। अब मैथ रीजनिंग जो है वो बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन बिल्कुल भी नहीं घबराना है। यहाँ पर जो भी मैथ रीजनिंग जो पूछी जाएगी वो बहुत ही जो है वो सामान्य पूछी जाने वाली है, ठीक है, बहुत ही सामान्य पूछी जाएगी आप लोगों से, क्योंकि आप जो है वो टीचर अगर जैसे कि एसएसटी का जो बच्चा है तो उसकी मैथ जो है वो बहुत ही ज़्यादा वीक होती है, ठीक है, तो इस तरीके से जो है वो नहीं पूछा जाता। जो मैथ के स्टूडेंट होते हैं उनके विषय से संबंधित तो प्रश्न उनके 80 मार्क्स में पूछे ही जा रहे हैं, इसलिए यहाँ सामान्य अध्ययन में जो मैथ रीजनिंग पूछी जाएगी आपसे वो बहुत ही जो है नॉर्मल पूछी जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर paper वन जो है यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन जो paper टू है यहाँ पर आपकी जो है वो नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना, यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है और यहाँ paper टू में जो है वो नेगेटिव मार्किंग आपकी रहने वाली है, ठीक है। paper वन में आप जो है वो थर्टी परसेंट जो है वो मार्क्स आपको लाने ज़रूरी हैं। और paper टू का मैंने आपको अभी दिखाया था कि paper टू में जो है जो सामान्य वर्ग का बच्चा होगा उसको 40 परसेंट जो है वो मार्क्स लाने हैं, कंपलसरी है, ठीक है। और जो पिछड़े जो वर्ग के बच्चे हैं उनको 36.5 परसेंट मार्क्स लाने ज़रूरी हैं।
उसके अलावा एससी है, एसटी है और वुमेन है, ठीक है, महिलाएँ हैं, तो इनको जो है वो 32 परसेंट जो है वो मार्क्स लाने ज़रूरी है। तो अगर इस चीज़ को आप फुलफिल कर देते हैं तो आप जो है वो आगे की दौड़ में जो है वो शामिल होंगे। तो यहाँ पर जो है वो बच्चे जैसे ही नोटिफिकेशन आया तो syllabus को लेके बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। किसी भी एग्ज़ाम के लिए आप तैयारी जब करते हैं जब आपको syllabus पता होता है। फॉर्म भरने से पहले मैं कहती हूँ कि जब फॉर्म भरते हैं आप तो सबसे पहले वो आप syllabus उठा के देखें किसी भी एग्ज़ाम का, अगर आप उसको कर सकते हैं तो ही आप फॉर्म भरें, ठीक है। यहाँ पर आप बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि अभी हाल ही में जिस तरीके से आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, reet जो थर्ड ग्रेड का आपने एग्ज़ाम दिया है, तो उसमें जिस तरीके से प्राथमिक विद्यालय का जो syllabus है वही यहाँ पर है, माध्यमिक विद्यालय का जो syllabus है वही आपको यहाँ दिखाई दे रहा है और उच्च माध्यमिक विद्यालय का है वही यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। ज़्यादा जो है वो यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी आपको क्योंकि अभी हाल ही में जो है वो आप तैयारी करके भी आए हैं। और थोड़ा बहुत अंतर तो देखिए पड़ता ही है, हर राज्य का जो है अपना अलग तरीका होता है क्वेश्चन paper बनाने का। तो उसके लिए जो है वो आप क्या करें, पिछले जो परीक्षाएँ हुई हैं बिहार राज्य में, टेट की जितनी भी परीक्षाएँ हुई हैं, तो लास्ट ईयर के जितने भी 10 साल के जो क्वेश्चन paper हैं उनको तो आप सॉल्व करेंगे ही एग्ज़ाम देने से पहले। तो ये जो है syllabus रहा है आपका और बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको समझा दिया है। यदि और भी कोई आपके दिमाग में आ रही हो कोई बात तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, उसको मैं सुलझाने की पूरी कोशिश करूँगी। यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भी जो है वो साक्षात्कार आपका जो है वो नहीं लिया जाएगा, ये मैंने आपको बता दिया था, केवल लिखित परीक्षा होगी। कोई भी डाउट होता है आपको तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछा करें, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करिएगा, वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि जो भी नोटिफिकेशन आता है, जो भी स्टूडेंट से संबंधित जानकारी आती है तो वो मैं आप लोगों तक पहुंचाती ही रहती हूं, तो उसकी सूचना आप लोगों को मिल जाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.